दोस्तों, मैं आज मैं आपको प्लांटेशन के बारे में कुछ टिप्स दूंगा कि किस तरह से नई प्लांटेशन करनी है। प्लांटेशन के टाइम में एक कच्चा गोबर और लाल मिट्टी की एक स्लरी बनानी है, जिसमें बराबर बराबर मात्रा में कच्चा गोबर, ताज़ा गोबर और लाल मिट्टी लेनी है। जैसे कि मैंने एक इस बाल्टी में 200, इस बाल्टी में दो चार किलो गोबर है और चार किलो लाल मिट्टी ली हुई है और उसको इकट्ठा डाल के लाल मिट्टी को पहले दिन भिगोने के लिए रखना पड़ता है क्योंकि वो थोड़ा सी सख्त होती है, वो मिल नहीं पाती है अदरवाइज़ इसमें। पहले दिन लाल मिट्टी को भिगोने के लिए इसी बाल्टी में रख दिया था चार किलो, और दूसरे दिन इसमें चार किलो गोबर, ताज़ा गोबर ऐड करने के बाद पानी इसमें डालता रहा। और पानी डालने के बाद इसमें इतना पानी डालना है कि वो आपको इस तरह की स्लरी बने, पेस्ट लाइक पेस्ट, देखिए इस तरह का। ना ये घना, ज़्यादा घना होना चाहिए और ना ही ज़्यादा पतला। अगर आपके पास इसमें लगता है कि आपके पास पानी ज़्यादा आ गया है, पानी आपसे गलती से ज़्यादा पड़ गया है, तो इसमें लाल मिट्टी द्वारा ऐड ना करें, सिर्फ कच्चा गोबर और ऐड करते रहे, क्योंकि लाल मिट्टी जो है वो एक कैरियर का काम करती है गोबर को। कच्चे गोबर में ह्यूमिक एसिड होता है, ह्यूमिक एसिड फंगस को मल्टीप्लाई करने में सहायता करता है। इसमें हमने इसके बाद पिट में डाल के फंगस ऐड करनी है, माइकोराइजा। माइकोराइजा से रूट डेवलपमेंट बहुत ज़्यादा अच्छी होती है और फेलियर के चांसेस बहुत कम हो, फेल होते हैं पौधे, सर्वाइव करने के चांसेस बहुत ज़्यादा हो जाते हैं उसके। अब इसके बाद इस स्लरी में इस तरह से पूरी रूट्स को डुबो के निकाल के फिर पिट में रखना है। पिट में अच्छी तरह से ध्यान रहे रूट्स इसकी इकट्ठी ना हो, उसमें कोई भी रिंकल्स ना पड़े। जिस डायरेक्शन में रूट्स है उसी डायरेक्शन में उसको अंगूठी की सहायता से डालना है। और ध्यान रहे इसका तना बिल्कुल 90 डिग्री एंगल में खड़ा होना चाहिए। ऊपर पेड़ भले ही इधर उधर जाए मगर तना बिल्कुल खड़ा होना चाहिए। ये लीजिए, ये देखिए, ये माइक्रोराइजा इसमें ऐड किया जा रहा है। माइक्रोराइजा ग्रैनुअल भी होता है, लिक्विड भी होता है, पाउडर भी होता है। मैं ग्रैनुअल का इस्तेमाल कर रहा हूँ।
और फिर इसको धीरे धीरे मिट्टी से भरना पड़ता है। और जिस तरफ को रूट्स की डायरेक्शन है, जैसे इस तरफ रूट्स जा रही है, ये रूट है, इसको, इसके टिप को आगे से पकड़कर इस तरह से नीचे को एंटर करना चाहिए। ये इस तरह से टेढ़ी मेढ़ी नहीं होनी चाहिए, ऐसी नहीं होनी चाहिए रूट्स, ऐसी नहीं होनी चाहिए, इस तरह से नहीं होनी चाहिए, ये सीधी अपनी डायरेक्शन में इस तरह से जानी चाहिए। पिट को अच्छी तरह से लॉक कर देना है और इसका 50 से 80 परसेंट रोल पिट लॉक करने का ही होता है। अच्छी तरह से अगर पिट लॉक नहीं किया जाए तो फेलियर होने की संभावना होती है। और इसमें कुछ टाइम बाद, एक दो दिन बाद या थोड़ी देर के बाद पानी डाल सकते हैं, ताकि जो एयर पॉकेट्स हो उसमें आपकी ये मदद हो सके, जो एयर पॉकेट्स बनते हैं।